तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी जो रैम है सेवनटीन जी बी यूज़ हो रही है, सिक्सटीन जी बी। तो मेरा मानना है कि कंप्यूटर के अंदर कम से कम जो आपकी रैम होनी चाहिए thirty two G B. Hi everyone, मेरा नाम है साजन मदान। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे कि मैं कौन सा कंप्यूटर यूज़ करता हूँ। बहुत सारे कमेंट आए कि सर हमें बताइए कि कौन सा कंप्यूटर बेस्ट है फोर के एडिटिंग के लिए, सिक्स के, एट के एडिटिंग के लिए। तो आज मैं अपने कंप्यूटर का दौरा करवाऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें हम यूज़ करते हैं। ये ट्यूटोरियल थोड़ा लंबा नहीं रखेंगे, ज़्यादा डीपली पढ़ना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है सारी चीज़ों का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि मॉनिटर कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, कंप्यूटर, उसके अंदर एसेसरी, जो इसके, अ, साउंड मॉनिटर है वो कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, प्लस बड़ी स्क्रीन कौन सी यूज़ कर रहा हूँ। आइए दोस्तों आ जाइए। बिल्कुल, तो सबसे पहले हम बात करें इस स्क्रीन की। तो दोस्तों ये बेनक्यू की P D two seven zero six U model है दोस्तों। ये कैलमन वेरीफाइड है, पेंटोन वेरीफाइड है, पेंटोन स्किन टोन वैलिडेशन है और इसके साथ में ये छोटा सा कंट्रोलर भी मिलता है। तो ये कलर ग्रेडिंग के लिए स्पेशल हम यूज़ करते हैं। ये सताईस इंच का मॉनिटर है और फोर के है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे मैंने एक चश्मा रखा हुआ है, ये ब्लू रेज डुअल कोटिंग है तो आंखों के ऊपर इम्पैक्ट ना पड़े तो इसे यूज़ करते हैं। फ़िलहाल ये भी आई केयर स्क्रीन है, ऐसे कुछ भी नहीं होता। उसके बाद यहाँ पे एक हम माउस पैड यूज़ करते हैं जो कि, अ, सेवन टू एट टाइम आपके माउस को फास्ट कर देता है। जैसे हम इसके ऊपर माउस यूज़ करेंगे तो आपका जो माउस है बहुत ही रफ चलता है, लेकिन इसके ऊपर यूज़ करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ हो जाता है। तो ये है रेजर कंपनी का दोस्तों, बहुत ही सॉलिड है माउस पैड, यूज़ कर सकते हैं। पिछले तीन साल से मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद माउस हम यू, अ, जो यूज़ कर रहे हैं, कीबोर्ड, ये डेल के नॉर्मल ही हैं। म-, हमें वायर वाले ही चाहिए होते हैं बेसिकली। जो वायरलेस है कभी भी हम यूज़ नहीं करते क्योंकि वो हमारे काम के नहीं है। अगर प्रोफेशनल काम करना चाहते हैं तो वायर वाले ही हमारे लिए बेस्ट है। इसके बाद कंप्यूटर के ऊपर चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे जल्दी जल्दी से बताता जाऊँगा। ये S M P S switch mode power supply जो यूज़ कर रहे हैं हम, कूलर मास्टर का है। और ये M W E gold one zero five zero version two fully modular. Fully modular में क्या होता है कि सारे पोर्ट्स आप खुद डिज़ाइन कर सकते हैं, अभी कौन सा लगाना है कौन सा हटाना है दोस्तों। ये है कूलर मास्टर का। उसके बाद जो Motherboard यूज़ कर रहे हैं ये है Taichi R T X forty. तो बहुत ही सॉलिड Motherboard है और इसके बारे में और पढ़ सकते हैं। इसके ऊपर बहुत सारे, अ, एम डॉट टू के स्लॉट्स दिए गए हैं और यहाँ पे भी इसके फ़ैन दिए गए हैं बैक साइड पे। ओके, मैं थोड़ा लाइट बढ़ा लेता हूँ जी। यहाँ पे भी फ़ैन दिए गए हैं और प्लस यहाँ पे भी Motherboard के ऊपर फ़ैन दिया गया है और एम डॉट टू के स्लॉट्स हैं और यहाँ पे भी एक एम डॉट टू हमारी एस एस डी लगी हुई है।
और इसके बाद हम बात करें जो रैम है, हम सिक्सटी फोर जी बी यूज़ कर रहे हैं। ये है GSkill की TridentZ नियो सीरीज़ है जो, ये है चौंसठ जी बी दोस्तों। क्योंकि चौंसठ जी बी इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो कंप्यूटर है वो 20 से 25 जी बी जो रैम है ऐसे ही कंज्यूम करता है। ये 40-40 जी बी तक भी रैम कंज्यूम करता है, कई बार आपको लाइव दिखाएंगे अभी। और इसके बाद हम NZXT का लिक्विड कूलर यूज़ कर रहे हैं, जिसके ऊपर टेम्परेचर वगैरह सारी चीज़ों का आता है, कलर चेंज कर सकते हैं, सारा कंट्रोल आपके पास है। बहुत ही मतलब स्पेक्ट्रम इसके सारे चेंज होते थे, कलर चेंज कर सकते हैं। और ये लिक्विड कूलर हम यूज़ कर रहे हैं, Z73 है जो ये मॉडल है। उसके बाद जो ग्राफिक कार्ड यूज़ कर रहे हैं, ये ग्राफिक कार्ड है दोस्तों क्वाड्रो सीरीज़। क्वाड्रो सीरीज़ सबसे प्रीमियर है। अगर आप क्वालिटी वाइज कोई भी यूज़ करना चाहते हो ग्राफिक कार्ड तो हमेशा क्वाड्रो सीरीज़ का ही परचेज़ करें। ये है सोलह जी बी ए चार हज़ार, तो ये बेस्ट होने वाला है। ये सोलह जी बी है दोस्तों, लेकिन हमें जो चाहिए होता है छः जी बी तक इनफ होता है। लेकिन जो मैं सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ उसके लिए रिक्वायर्ड है जो मेरा दस जी बी तक है, क्योंकि मैं कैटलिस्ट ब्राउज़र यूज़ करता हूँ सोनी का। इसके बाद अगर हम बात करें इसके नीचे जो प्रोसेसर लगा हुआ है, इसके नीचे जो पहले प्रोसेसर था वो AMD Ryzen Threadripper series थी, जो कि 3960X थी, लेकिन मैंने चेंज कर दिया, ये 3990X कर दिया है, अपग्रेड कर दिया, threadripper सीरीज़ है। और इसके बाद हम बात करें ये SSD इसके अंदर दो लगी हुई हैं अभी, एक टू टी बी का है कोर्सेयर जो कि जेन फोर का है, और इसकी जो रीड एंड राइट है 5000 और सैंतीस सौ इसकी रीड राइट है। और इसके अंदर SSD 980 Pro लगी हुई है, उसकी जो रीड एंड राइट है 7000 और 5000 है। और जो हार्ड ड्राइव यूज़ कर रहे हैं इसके अंदर WD Black है बहत्तर सौ आर पी एम, ये बेस्ट हार्ड ड्राइव मानी गई है गेमिंग के लिए और डाटा बैकअप के लिए, बहत्तर सौ R P M W D Black तो बेस्ट हार्ड ड्राइव है। इसके अंदर दो फोर फोर टी बी की लगी हुई है, वन एंड टू। इसके बाद हम बात करें इसके ऑल ओवर स्ट्रक्चर की, बहुत ही कूल है, देख सकते हैं। ये है कूगर कंपनी का जो कैबिनेट हम यूज़ कर रहे हैं, देख सकते हैं KTM जैसा ही लुक आता है। और ये NZXT का 73 का रेडिएटर है, ऊपर दिया गया है, मतलब जितनी भी इसकी हीट है वो बाहर फेंकता है। इसके बाद हम बात करें जो मॉनिटर्स हैं हम यूज़ करते हैं साउंड के लिए, ये यामा के एच एस एट मॉनिटर्स हैं, वन एंड दूसरी तरफ है ये। तो बहुत ही सॉलिड, मतलब एक एक कन इसके अंदर छोटा सा भी ब्रीकी साउंड इफेक्ट इसके अंदर सुनाई देता है, तो ये बेस्ट माने गए हैं। दो कंपनी है के आर के और दूसरा है यामा, ये बेस्ट माने गए हैं। इनके लिए जो स्टैनबर्ग का हम यूज़ करते हैं, ओके, एम्पलीफायर यूज़ करते हैं स्टैनबर्ग का, ये बेस्ट माना गया है एम्पलीफायर, तो ये मैं इसके लिए कंट्रोल करता हूँ। पूरे दोनों मॉनिटर्स इसी से कंट्रोल होते हैं, गेन करना है, इनपुट, ऑडियो, सारी चीज़ें इसी से। और जो ये मॉनिटर है ये 43 इंच है और ये स्पेशली मॉनिटर नहीं कह सकते, ये टीवी है, ये वीडियोकॉन का है, आ, कोई भी ले सकते हैं, 4K में है ये, पिछले 5-6 साल से यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई भी वीडियो के अंदर देखेंगे वीडियोकॉन का यूज़ कर रहा हूँ एज ए टीवी, सिर्फ EDITING के लिए और कलर ग्रेडिंग के लिए आपको बताया ये यूज़ कर रहा हूँ। और अगर बात करें, यहाँ पे एक छोटा सा माइक रखा हुआ है, कोमिका का STM कंडेंसर माइक है, जितने साउंड इफेक्ट डिज़ाइन करते हैं और प्लस ट्यूटोरियल रिकॉर्ड करता हूँ, इसी से रिकॉर्ड करता हूँ। और यहाँ पे एक फ़ोन रखा हुआ है मैंने, ये असली फ़ोन है, एंटिक पीस है ऐसे। इसके बाद दो यहाँ पे टमाटो रखे हुए हैं, टमाटो बहुत ही बेनिफिट है क्योंकि इसके अंदर मेमोरी कार्ड वगैरह, पेन ड्राइव, तो सारी चीज़ें हम रख देते हैं। ये होना चाहिए हमारे टेबल के ऊपर। और भगवान जी की फ़ोटो पड़ी हुई है, भोलेनाथ, और ये मुझे होली लैंड ने गिफ्ट किया था, ये पड़ा हुआ है। और A P S C, A P C, sorry, A P C का हम यूज़ कर रहे हैं, देख सकते हैं ए पी सी, जो 1500 वाट का यू पी एस है ब्लैक, ये यूज़ कर रहे हैं, ये बेस्ट माना गया है बैक, बैकअप के लिए। और ये मोटी मोटी सारी चीज़ें थी हम क्या यूज़ करते हैं, और पूरा मैं वाइड के अंदर सेटअप दिखा देता हूँ। ये चेयर है मेरी और मैं थोड़ा पीछे चला जाता हूँ। ये टोटली मेरा सेटअप था, आपको बताया कि ये वाला मॉनिटर कौन सा है, कीबोर्ड, माउस, चश्मा, कंप्यूटर, उसके बाद साउंड मॉनिटर, उसके बाद माइक, उसके बाद EDITING के लिए टीवी कौन सा यूज़ कर रहे हैं। तो उम्मीद है आपको समझ लग गई होगी। और मेरा मानना है कि एक सेकंड फोकस आ जाए, आ, यस, जल्दी से GRY India चैनल सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर कमेंट कीजिए, और नेक्स्ट टॉपिक किस पे आना चाहिए उसके बारे में हमें बताइए। Thank you so much.